हरे कृष्णा। एक भिखारी था, बहुत गरीब व्यक्ति था, मतलब खाने के लिए उसके पास एक रोटी भी नहीं थी। बेचारा भीख मांगता था सड़कों पर। तो एक समय वो बैठकर भीख मांग रहा था सिग्नल के पास। एक बहुत ही धनाढ्य व्यक्ति आया। तो जब वो व्यक्ति आया, वहां से गुजरा, तो उसने बोला, साहब साहब सुबह से कुछ खाया नहीं साहब, कुछ पैसे दे दो साहब। तो उसने बोला कि अच्छा तुमने कुछ खाया नहीं? नहीं साहब कुछ नहीं खाया। अच्छा देखो मैं पैसे तो नहीं दे सकता तुम्हें, लेकिन हाँ अपना बिजनेस पार्टनर जरूर बना सकता हूँ तुझको। क्या मजाक कर रहे हैं साहब, सुबह से पेट में एक रोटी नहीं गई और आप सुबह सुबह मजाक करने लगे। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, तुम मेरे बिजनेस पार्टनर बन सकते हो। साहब मजाक ना करे साहब, एक एक रोटी खिला दे साहब, पैसे ना दो तो बहुत भूख लगी है, चार दिन से कुछ खाया नहीं है साहब। देखो मैं सच बोल रहा हूँ, तुम्हें अगर बिजनेस पार्टनर बनना है तो बताओ। साहब आप आप सच बोल रहे हैं साहब? बिजनेस पार्टनर कैसे साहब? और मुझे तो कुछ आता भी नहीं साहब, मैं क्या करूंगा? कुछ भी नहीं करना तुमको। देखो मेरे यहाँ पे राइस मिल है, वहां से तुमको चावल लेना है और ले जाकर मंडी में बेचना है, बस इतना ही काम करना है तुमको। अच्छा साहब, तो सर, सर, सर सच में सच में आप मुझको बिजनेस पार्टनर बनाएंगे साहब? मैं झूठ नहीं बोलता। अच्छा तो ठीक ठीक है साहब, तो तो साहब आप आप मुझको बिजनेस पार्टनर बनाए, एक एक परसेंट साहब दे देना, जो भी उसका फायदा होगा उसका मुनाफा एक एक परसेंट दे देना साहब मुझको बस। नहीं नहीं नहीं, एक परसेंट नहीं, मैं तुमको नाइन्टी फाइव परसेंट दूंगा, पांच परसेंट मैं रखूंगा। साहब मजाक मत करे साहब, मुझको बहुत भूख लगी, आप कैसी बातें कर रहे हैं साहब। मैं सच बोल रहा हूं, नाइन्टी फाइव परसेंट तुम्हारा, पांच परसेंट मेरा। नाइन्टी फाइव क्या? कंफ्यूज हो गया वो। ऑफ कोर्स कोई भिखारी है, उसको कोई जाकर ऑफर दे कि बिजनेस पार्टनर बनो, नाइन्टी फाइव परसेंट प्रॉफिट तुम्हारा, पांच परसेंट मेरा। सुनने में ही अजीब सा लग रहा है, इम्पॉसिबल सा लग रहा है। तो वैसे वो भिखारी भी बिल्कुल कंफ्यूज था, but that person was serious. तो बोला उसने कि साहब साहब कैसे साहब, सच में नाइन्टी फाइव? हाँ मैं सच बोल रहा हूँ, नाइन्टी फाइव परसेंट तुम्हारा, आज से काम शुरू कर सकते हैं। साहब आप आप भगवान है साहब, आप भगवान है, आप इस भिखारी को साहब आप अपना बिजनेस पार्टनर बना रहे हैं और नाइन्टी फाइव दे रहे हैं साहब। भगवान मैं क्या करूं साहब, मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं। बहुत रोने लगा भिखारी, रोने लगा, उसके आंसू गिरने लगे, टप टप करके बहने लगे, इतना कृतज्ञ महसूस कर रहा था वो।
और फाइनली काम शुरू कर दिया। राइस लेता, मंडी में जाकर बेचता, बहुत प्रॉफिट हुआ। मतलब एक महीने में बहुत ज्यादा प्रॉफिट हुआ। जब एक महीने के बाद समय आया पांच परसेंट उसको देने का मालिक को, तो व्यक्ति सोचने लगा, जो भिखारी था वो सोचने लगा कि सारे महीने मैंने मेहनत की, मैंने राइस लिया वहां से, मैं मंडी में ले जाकर उसको बेचा, पांच परसेंट उसको क्यों दूं मैं? उसने किया क्या है? कुछ भी तो नहीं किया, सब तो मैंने किया है, तो पांच परसेंट मैं उसको क्यों दूं? जो उसका पार्टनर था, बिजनेस पार्टनर, जो धनाढ्य व्यक्ति था, वो आया, बोला कि तो कैसा रहा? हाँ बहुत अच्छा था। एटीट्यूड चेंज। बोलता है कि तो लाओ मेरा फाइव परसेंट फिर। फाइव परसेंट सॉरी मैं नहीं दे सकता। अब वैसे भी आपने किया ही क्या है, पूरे महीने मैंने राइस को ले जाकर बेचा है, पूरी पसीना बहाया है मैंने, खून पसीना एक किया है, आपको फाइव परसेंट क्यों दो, क्यों, वाई? तो जो व्यक्ति थे उन्होंने कहा ठीक है, अगर तुमको ऐसा लगता है तो मुझे एक परसेंट दे दो, नाइन्टी नाइन परसेंट तुम रख दो। Sorry you don't deserve, एक परसेंट भी मैं आपको क्यों दूं? और ये कह के उसने वो मुनाफा देने से मना कर दिया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कहानी का सर है ना पैर है, हुँ? इस कहानी में कुछ भी नहीं तो नहीं है, राइट? लेकिन जरा सोचिए कि क्या जो भिखारी था उसने सही किया? मतलब एक समय उसके पास एक रोटी नहीं थी खाने के लिए, अब उसके पास लाखों रुपए थे, जिसमें से कुछ हजार रुपए उसको देने थे जिस व्यक्ति ने उसे वहां तक उसे पहुंचाया, और उस व्यक्ति ने वो देने के लिए भी उसको मना कर दिया। हुँ? क्या उसने ठीक किया? ऑफ कोर्स ठीक नहीं किया। यही कार्य कर रहे हैं हम सब। भगवान ने हमें सब कुछ दिया है, सब कुछ दिया है भगवान ने, हमें किस चीज की कमी है? ये जो ऑक्सीजन जो हम बोलते हैं, जो कोविड के टाइम में आप लोगों ने देखा होगा, जो हजारों लाखों रुपए का सिलेंडर में बिक रहा था, वो ऑक्सीजन हमें फ्री में मिलता है। खाने के लिए अलग अलग फल मिलते हैं, अलग अलग अनाज मिल रहे हैं विभिन्न प्रकार के। इतना इतना कुछ भगवान ने हमें दिया है, और उसके बाद हम भगवान को एक तिनका देने के लिए भी मुकर जाते हैं। अरे भगवान तो खाते भी नहीं है। भगवान के सामने अगर आप रखो अपनी प्लेट खाने की तो भगवान क्या खा लेंगे? नहीं, भगवान के सामने रखो, भगवान तो जस्ट उसे ग्लैंस करते हैं, उसको भगवान उसमें से सारे सिंस हटा के उसको प्रसाद बना देते हैं जस्ट देखकर। हमसे वो भी नहीं होता। एक रुपया हम दान नहीं करते मंदिर में। हम दान करने से पहले, एक रुपया निकालने से पहले हम दस बार सोचते हैं कि मैं क्यों दूं भगवान को जिसने हमें सब कुछ दिया है। जरा सोचिएगा कि हमारी स्थिति उस भिखारी से भी गई गुजरी तो नहीं है। हरे कृष्णा।